Hello students, good morning. आज हम क्लास वन मैथ के चैप्टर नाइन मेजरमेंट के टॉल एंड शॉर्ट के बारे में पढ़ेंगे। देखो पेज नंबर है नाइन्टी फोर। टॉल मतलब जो लंबा होता है उसको टॉल कहते हैं और शॉर्ट मतलब जो छोटा होता है। तो tick the tall object and cross the short short object. इन यहाँ पर जो दो ऑब्जेक्ट दिए हुए हैं, एक जिराफ और एक डियर, ये दोनों में से जिराफ टॉल है या डियर टॉल है? जिराफ, देखो ये लंबा है कि नहीं जिराफ, तो ये टॉल है और ये शॉर्ट है। तो टॉल की टॉल में टिक देना है और शॉर्ट ऑब्जेक्ट्स में क्रॉस देना है। तो जिराफ टॉल है इसीलिए यहाँ पर टिक दिया हुआ है और डियर शॉर्ट है इसलिए यहाँ पर क्रॉस दिया हुआ है। तो आप यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट्स दिए हुए हैं ये ऑब्जेक्ट्स को देखकर आप जो टॉल है वहाँ पर टिक देना और जो शॉर्ट है, जो छोटा है वहाँ पर क्रॉस करना, ठीक है। देन देखो tallest and shortest, tallest and shortest के बारे में हम पढ़ेंगे। जब हम बहुत सारी चीज़ों के बीच कंपेयर करते हैं तो हम ई एस टी का प्रयोग करते हैं। तो टॉलेस्ट एंड शॉर्टेस्ट, टॉलेस्ट मतलब ये तीनों में से जो सबसे लंबा है और शॉर्टेस्ट मतलब ये तीनों में से जो सबसे छोटा है। तो tick the tallest and cross the smallest. तो यहाँ पर कैंडल दिए हुए हैं, ये तीनों कैंडल में से सबसे बड़ा वाला या सबसे लंबा वाला कैंडल कौन सा है, ये है, तो यहाँ पर टिक करना है। और जो सबसे छोटा है, ये, ये सबसे छोटा है ये तीनों में से, तो या, ये शॉर्टेस्ट है, तो यहाँ पर क्रॉस करना, ठीक है। देन यहाँ पर जो पेन दिए हुए हैं, ये तीनों पेन में से टॉलेस्ट पेन कौन सा है, ये वाला, तो यहाँ पर टिक करना। और सबसे छोटा वाला या शॉर्टेस्ट ये है, तो यहाँ पर क्रॉस करना। तो वैसे ही आप इसका आंसर करना। पेज नंबर है नाइन्टी फाइव।